हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Jitendra Ajmera the crazy programmers की तरफ से। आज वाले वीडियो में हम लेकर के आए हैं Fourth Generation Language. देखिए, ये DBMS का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। Fourth Generation Language, जैसे नाम से पता लग रहा है, ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो मोस्ट ऑफ डेटाबेस को क्रिएट करने या मैनिपुलेट करने के काम में आती है। लेकिन ये नहीं कि सिर्फ DBMS में चलता है। Fourth Generation Language का कंसेप्ट का मतलब ये हो गया कि जैसे जैसे computer में जो है सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस बनना शुरू हुए, उसके लिए पहले कोड्स इस्तेमाल किए जाते थे, उन्हीं कोड्स को प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोला जाता था। तो कभी वो फर्स्ट जनरेशन थे, फिर डेवलपमेंट हुआ second generation, then third generation, अब आया Fourth Generation. तो इसको शॉर्ट में 4GL बोला जाता है। तो ये खाली DBMS से जुड़ा नहीं है, बल्कि ऑल ओवर प्रोग्रामिंग कंसेप्ट से जुड़ा हुआ है। Fourth Generation Language खुद कोई नाम नहीं है, बल्कि ये लैंग्वेजेस की जनरेशन है, इसमें कई सारी लैंग्वेजेस आती है। लेकिन यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे SQL के बारे में, क्योंकि हमारे जो वीडियोज़ हैं वो DBMS से जुड़े हुए, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम से जुड़े हुए हैं। तो इसमें जो सबसे, अगर हम बोले सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली अगर कोई लैंग्वेज है तो वो है SQL, structured query language, जो कि DBMS की Fourth Generation Language का एक टाइप है। तो अब सीधा शुरू करते हैं Fourth Generation Language के बारे में। सबसे पहला, जैसा कि बात मैं बता चुका हूँ कि SQL तरह की जो लैंग्वेजेस होती है, ये लैंग्वेजेस है, ये डेटाबेस को क्रिएट करने के और मैनिपुलेट करने के काम में आती है। यानी आप डेटाबेस को क्रिएट भी कर सकते हैं, साथ के साथ उसके डेटा को मैनिपुलेट या एक्सेस भी कर सकते हैं। देखिए, अभी तक के वीडियोस जो अगर आपने देखे हैं तो उससे आपको समझ में आ गया होगा कि डेटा यूजर्स जो होते हैं वो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर भी होता है, प्रोग्रामर्स भी होते हैं, क्रिएटर्स भी होते हैं, एंड यूजर्स भी होते हैं। तो सब अलग-अलग तरह से डेटाबेस को एक्सेस करते हैं। तो उन्हीं को इसीलिए मैंने यहाँ पे दोनों वर्ड्स यूज़ किए हैं, क्रिएट एंड कंट्रोल। यानी कि डेटाबेस क्रिएट भी कर सकते हैं, कंट्रोल भी कर सकते हैं, उसे मैनिपुलेट भी कर सकते हैं, एक्सेस भी कर सकते हैं। इन सब के लिए Fourth Generation Language काम आती है। आगे अगर हम बढ़ें तो ये कॉम्पैक्ट होती है, एफिशिएंट होती है, नॉन प्रोसेसरल होती है। अब ये क्या हो गया, देखिए अगर आप लोगों ने कभी सी, सी प्लस के प्रोग्राम्स देखे होंगे, अगर नहीं देखे हैं तो आप उसको डायरेक्ट गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, example of C, C plus programs. तो वहाँ पे आपको एक लंबा चौड़ा टिपिकल प्रोग्राम दिखेगा। मैं खुद एक बीटेक इंजीनियर हूँ, तो मुझे ये पता है कि अगर सी के अंदर सिर्फ दो नंबर को ऐड करने का भी प्रोग्राम लिखना हो तो कम से कम सात से आठ लाइन मिनिमम जाएगी। एक्चुअली तो बारह से पंद्रह लाइन्स होती है। अगर मैं एडवांस जैसे पर्ल या इनकी बात करूँ तो भी सात से आठ लाइन मुझे लिखनी पड़ेगी सिर्फ दो नंबर का एडिशन कराने के लिए। सोचिए, तो उसमें होगा क्या, पहले मैं डिफाइन करूंगा प्रोग्राम का नाम, फिर मेमोरी एलोकेशन करूंगा, then उसके बाद में मैं डेटा रेंज सेलेक्ट करूंगा, फिर मेमोरी स्पेस एक्वायर करूंगा, फिर मैं अपने डेटा टाइप्स डिफाइन करूंगा, फिर उनको मैं रन टाइम के लिए वैल्यू डिफाइन करूंगा, फिर उसके बाद में मैं उसको एंड करूंगा, अब जाके मैं उसको रन करूंगा, तब जाकर मैं डालूंगा टू प्लस फाइव, वो ऐड करके मुझे जो है सेवन दिखाएगा। सोचिए, सिर्फ एक इतने से ऑपरेशन के लिए इतना बड़ा प्रोग्राम। तो अभी अगर हम बात करें तो सी, सी प्लस प्लस ये स्टार्टिंग लैंग्वेजेस थी, ठीक है, इनमें भी डेवलपमेंट हुआ है, ऐसा नहीं है कि ये आउटडेटेड हो गई है या पुरानी हो गई है। बेसिक कोडिंग आज भी इन्हीं लैंग्वेजेस में की जाती है। लेकिन 4GL एक एग्जाम्पल हो गया, जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल दूं, DBMS का एग्जाम्पल देता हूं। मुझे एक टेबल क्रिएट करनी है डेटाबेस के अंदर, तो वहां पे मुझे कुछ सात आठ लाइन नहीं लिखनी, बस एक कमांड लिखना है सीधा सा, क्रिएट टेबल।
बस ये कमांड मुझे देना है, टेबल क्रिएट होगी। हालांकि मैं नाम दूंगा क्रिएट टेबल और ऐसे करके स्टूडेंट, क्रिएट टेबल स्टूडेंट। ये कमांड देते ही, और अगर इसको मैं टर्मिनेट कर देता हूँ यहाँ पे, तो ये कमांड देते ही एग्जीक्यूट होगा और एक टेबल जो है मेरे सामने शो होगी, टेबल हैज बीन क्रिएटेड। वो बस खाली एक नाम लिखा हुआ आएगा स्टूडेंट, बस ये इस तरह से, बस ये नाम लिखा हुआ आएगा। फिलहाल नीचे कॉलम वगैरह कुछ नहीं दिखेंगे, क्यों? क्योंकि अभी हमने कॉलम डिफाइन ही नहीं किए हैं, ठीक है। लेकिन अब सेकंड स्टेप में हम दे सकते हैं इसके अंदर एड कॉलम, ठीक है, एड कॉलम ये मैंने कर दिया, एड कॉलम, ठीक है, S I D and name, और जैसे एंटर करूंगा, ठीक है, तो स्टूडेंट टेबल के अंदर एस I D और नेम नाम के दो कॉलम ऐड हो जाएंगे। तो ये सोचिए कितना सिंपल है, जो हम चाहे डायरेक्ट बस वही करना है, इसीलिए इसको कॉम्पैक्ट बोला जाता है, यानी कि शॉर्ट एंड स्वीट। डायरेक्ट जो करना है बस वही आपको कमांड देना है, इसलिए कॉम्पैक्ट हो गया। एग्जीक्यूशन बहुत ही सुपर फास्ट हो जाता है और एक ही कमांड से मल्टीपल काम किए जा सकते हैं, तो आपको लॉट्स ऑफ कमांड याद करने की, बहुत सारे कमांड्स याद करने की कोई जरूरत भी नहीं है। आगे बात करें एफिशिएंट। एफिशिएंट क्यों? एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि ये कमांड्स एक्चुअली कीवर्ड्स की तरह काम करते हैं, तो डेटाबेस इनको इजीली आइडेंटिफाई करता है और वही ऑपरेशन परफॉर्म करता है जो इससे रिक्वायर्ड किया गया है। ये वहाँ पे जो है एरर नहीं क्रिएट करेगा कि create table is not possible या ऐसा कुछ। हाँ, अगर सेम नाम की टेबल है तो वो एक एरर मैसेज दे देगा कि टेबल जो है पहले से बनी हुई है, लेकिन वो कमांड हमेशा अपनी एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट शो करेगा। देन उसके बाद में नॉन प्रोसीजर, ठीक है, नॉन प्रोसीजरल का मतलब क्या होता है? जैसे मैंने सी का अभी एग्जांपल दिया था कि सी के अंदर या सी प्लस प्लस के अंदर मुझे कोई प्रोग्राम बनाना है तो मुझे उसका पूरा फंक्शन डिफाइन करना होगा। सात से आठ लाइन का एक प्रोग्राम बनेगा जिसका आउटपुट क्या निकलेगा कि मैं कोई भी दो नंबर ऐड कर सकता हूँ। आप सोचिए, तो अगर उस हिसाब से मैं पूरा कैलकुलेटर बनाऊँ सी और सी प्लस प्लस के अंदर, प्रोग्रामिंग कितनी वास्ट होगी, कितनी ज़्यादा वास्ट हो जाएगी। आप खाली गूगल पे या यूट्यूब पे जाकर के किसी भी कोई भी एक एग्जाम्पल देख लीजिए सी और सी प्लस प्लस लैंग्वेज का, आप समझ जाएंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। पंद्रह से बीस लाइन एंड सिंगल लाइन का आउटपुट, तो सिंगल आउटपुट के लिए इतना बड़ा प्रोग्राम, तो आपको नॉलेज होना चाहिए, ठीक है, आपको आइडिया होना चाहिए। एंड बिलीव मी, मैंने खुद ने वो प्रोग्रामिंग्स करी है, आपको काफ़ी वक्त लग जाता है वो लैंग्वेजेस सीखने में और बिना एरर के प्रोग्राम एग्जीक्यूट करने में। ऐसी ऐसी एरर्स आती है जो हमें समझ में भी नहीं आती, क्यों? क्योंकि उसकी लैंग्वेज जो है वो प्रोग्रामिंग कंसेप्ट के हिसाब से बनाई गई है। वो जो वर्ड्स हैं वो रियल वर्ल्ड में अलग मीनिंग जनरेट करते हैं और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एनवायरनमेंट में अलग मीनिंग जनरेट करते हैं। तो आधे टाइम तो एरर देख के समझ में नहीं आता कि ये किस तरह की एरर दे रहा है, जबकि यहाँ पे नॉन प्रोसीजरल डायरेक्ट सीधा जो करना है वो लिख दो, क्रिएट टेबल स्टूडेंट, बस टेबल क्रिएट हो गया, ठीक है। तो अब अगर आगे हम बात करें, focus on what is need to be done, not how it is to be done. देखिए ये चीज़ भी रिलेवेंट है।
Fourth generation language के अंदर ये फोकस किया जाता है कि क्या काम करना है, क्या आउटपुट चाहिए, उस पर फोकस किया जाता है। कैसे करना है ये प्रोसेसर बताने की जरूरत ही नहीं। कैसे create table student, table create करना है, तो अब उसके लिए पहले से क्रिएट टेबल के साथ में ऑलरेडी उसकी प्रोग्रामिंग जुड़ी हुई है। ये कमांड देते ही जो नाम देंगे उस नाम से टेबल बन जाती है, यानी बैकएंड में वो प्रोग्रामिंग चलेगी और हमारा पूरा जो टेबल बन के सामने आ जाएगा। हमें हर बार वो प्रोग्रामिंग नहीं करनी है। सी सी प्लस के अंदर आपको प्रोग्रामिंग का नॉलेज होना चाहिए, छोटी सी एरर हुई आपकी टेबल क्रिएट नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो ये थोड़ा सा जो है अगर हम देखें सिंपल सा नॉन प्रोसेसर का मतलब ये हो गया क्या आउटपुट चाहिए, बस डायरेक्ट उसके लिए काम करो, कैसे करना है ये सिस्टम को बताने की जरूरत नहीं है। इसीलिए Fourth Generation Language बहुत ज़्यादा डिमांड में है। आगे बात करें more familiar and similar to human language. अब ह्यूमन लैंग्वेज क्या होती है? computer हमारी तरह हिंदी, मेवाड़ी, गुजराती नहीं समझता है, ठीक है, वो सिर्फ एक ही लैंग्वेज समझता है, वो है इंग्लिश, ठीक है। वो इंग्लिश भी किस लिए, ये इसका एक ट्रांसलेटेड वर्जन है जो ह्यूमन समझते हैं, बाकी computer तो सिर्फ और सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज समझता है, ठीक है। तो ह्यूमन लैंग्वेज का मतलब कि इसमें जो वर्ड्स काम में आ रहे हैं वो रियल वर्ल्ड में और computer प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वर्ल्ड में सेम मीनिंग जनरेट करते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है क्रिएट, रियल ह्यूमन वर्ल्ड में क्रिएट का मतलब क्या होता है, कुछ बनाना। उसी तरह से computer प्रोग्रामिंग वर्ल्ड में भी यहाँ पे क्रिएट का मतलब जो होगा कुछ बनाना। क्या बनाना है, आगे ऑब्जेक्ट दे रखा है, ये टेबल नाम का ऑब्जेक्ट जो क्रिएट करना है, ठीक है। इट मीन्स कि Fourth Generation Language के अंदर जो कोड्स या फिर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का जो टाइप यूज किया जाता है उसके जो वर्ड्स है वो जो है काफ़ी सिमिलर जो है या फिर बोल सकते हैं काफ़ी ईजियर होते हैं, काफ़ी सिमिलर होते हैं ह्यूमन लैंग्वेज जो हम काम में लेते हैं। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है, कोई भी इस लैंग्वेज को बहुत ही तेज़ी से सीख सकता है एंड एफिशिएंटली इसे हैंडल कर सकता है। I am giving the example of ATM. मैं एटीएम का एग्जाम्पल देता हूँ आपको। आप एटीएम फर्स्ट टाइम यूज़ करना चाहते हो, आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, तो आपको कोई भी गाइड करेगा आप समझ जाओगे कि भाई ये ये बटन्स दबाने हैं, इससे काम होता है। उसके आगे ये लिखा हुआ है, जैसे कि कैश विड्रॉल करना है तो उसका बटन दे रखा है, बैलेंस चेक करना है तो उसका जो है बटन दे रखा है, तो आपके लिए काम आसान हो गया, ठीक है। तो वो आपके कमांड्स हैं। तो यही चीज़ जो है, यानी कि वही कमांड्स उसी लैंग्वेज में लिखे गए हैं जो ह्यूमन लैंग्वेज से सिमिलर हो या उससे काफ़ी ज़्यादा मिलते जुलते हो, ताकि जो है जो बिना वजह की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो हट सके, ठीक है ना। इसका एग्जांपल जैसे मैंने बोला एसक्यूएल, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। देखिए और भी अलग-अलग लैंग्वेजेस हैं जो कि डेटाबेस बनाने के काम में आती है, एसक्यूएल, नो एसक्यूएल, न्यू एसक्यूएल, ठीक है, या फिर ये क्यूबीएल करके भी चलता है, तो अलग-अलग लैंग्वेजेस है। बट यहाँ पे हम एसक्यूएल का एग्जाम्पल क्यों ले रहे हैं, क्योंकि एसक्यूएल सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली डेटाबेस लैंग्वेज है, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। एक स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए क्वेरी लैंग्वेज अप्लाई करना, ठीक है। So easy for users, programmer friendly, यानी कि ऑब्वियस ही बात है, इसका कंसेप्ट बहुत सिंपल है, इसको सीखना बहुत आसान है, बहुत इजीली इसकी वर्किंग है, आपको ज़्यादा जो है इसके साथ स्ट्रगल नहीं करना पड़ता। तो बिगनर्स के लिए ये बहुत ज़्यादा इजी, इवन जो रेगुलर यूजर्स है उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा एक एज इन लाइक उनके लिए बहुत ही कंफर्टेबल हो जाता है इस एनवायरनमेंट में काम करना, इसीलिए इसको प्रोग्रामर फ्रेंडली भी बोला जाता है या फिर ईजी फॉर यूजर्स जो है ये अपना ऑप्शन प्रोवाइड करती है। आगे बात करें specially design for handling large data amount and databases.
अब Fourth Generation Languages की रिक्वायरमेंट महसूस क्यों हुई? जैसे जैसे वक्त बढ़ रहा है, टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, इंफॉर्मेशन या डेटा जो है बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, उस डेटा में से कोई चीज़ ढूंढ के निकालना बहुत ही टिपिकल काम होता है। मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ। क्या हुआ कि आपके सपोज जैसे आपकी अलमीरा है, आपने क्या किया उसमें आप बस खाली कपड़े भरते गए भरते गए भरते गए। अब उसमें कोई स्पेसिफिक आपको एक कपड़ा ढूंढ के निकालना, आप जैसे खोलते हो इतने सारे कपड़े नीचे गिरते हैं। अब आप उसमें से वो स्पेसिफिक कपड़ा ढूंढ के निकालोगे आपको टाइम लगेगा। एक बार आप कर सकते हो, दो बार, तीन बार, चौथी बार आपको लगेगा यार मुझे इनको अरेंज करना चाहिए, दो तीन अलमीरा खरीदो, हर एक कपड़ा अरेंज करके रखो ताकि सामने दिखे। तो सिमिलर चीज़, जब डेटा का अमाउंट बढ़ गया या बड़े डेटाबेसेस बनाए जाने लगे, ठीक है, तो उनमें से किसी भी एक डेटा को ढूंढ के निकालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल भरा काम था। ये नॉर्मल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से हो जाता है, लेकिन उसके लिए आपको प्रोग्रामिंग काफ़ी जो है टिपिकल लेवल पे डिज़ाइन करनी पड़ती है। जबकि 4GL के अंदर सीधा मुझे सपोज स्टूडेंट टेबल में से एक रिकॉर्ड चाहिए, कोई स्टूडेंट है उसका नाम है राज, मुझे उसका रिकॉर्ड चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, एक सिंपल सा कमांड दूंगा, ठीक है, select select star from student where name is equal to Raj. Select star from student, star का मतलब कि ये जो कंडीशन है उसकी पूरी डिटेल चाहिए, तो select star from student, student table में से एक इंफॉर्मेशन निकालनी है। क्या इंफॉर्मेशन निकालनी है? जहां पे नेम है राज, यानी सिंपल सा स्टूडेंट टेबल में राज नाम की जो रो बनी हुई है पूरी, जैसा मैं आपको पहले बता चुका हूँ डेटाबेस के अंदर एक रो के अंदर एक ही एंटिटी का पूरा डेटा होता है। तो राज वहाँ पे नाम होगा, तो उसकी आईडी, उसका मोबाइल नंबर, एड्रेस, उसके और भी जो भी डिटेल्स है वो सब उस रो में दे रखे है, वो पूरी रो मुझे शो हो जाएगी। कितना सिंपल सा कमांड है, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, ठीक है। तो ये जो कमांड्स है, ये जो कंसेप्ट है यहाँ पे कि ये जो आपके मतलब बड़े अमाउंट ऑफ डेटा में से, लार्ज डेटाबेसेस में से आप छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन भी आसानी से ढूंढ के निकाल सकते हो, इसलिए Fourth Generation Languages काम में ली जाती है। एक और चीज़ मैं यहाँ पे हाईलाइट करना चाहूँगा स्टूडेंट्स, ये अभी एक एग्जाम्पल्स है, हम आने वाले वीडियोस में एक्चुअली में एसक्यूएल के कमांड्स यूज़ करना सीखेंगे, तब मैं आपको प्रॉपर फॉर्मेट दिखाऊंगा। ये खाली एक मैंने एग्जाम्पल के लिए लिखा है, ठीक है। सो, तो in short fourth generation languages जो है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी हैं, अंडरस्टैंडेबल है, एंड कोई भी इन्हें थोड़ी सी ट्रेनिंग के बाद में जो है जो एक्सेस कर सकता है, इन्हें यूटिलाइज कर सकता है। अब अगर आगे हम बढ़ें, इसके कंपोनेंट्स की हम बात करते हैं, किन किन चीज़ों से मिलकर ये बना है और कहाँ कहाँ ये काम में आ रहा है। देखिए Fourth Generation Language एक टाइटल है, एक टॉपिक है, एक कैटेगरी, इसके अंदर बहुत सारे पार्ट्स हैं। जैसे मैं बात करूँ मोबाइल गेम्स, तो ये कैटेगरी है, उसके अंदर बहुत सारे गेम्स आ जाते हैं, अलग अलग टाइप के गेम्स हैं। उसी तरह से 4GL एक कैटेगरी है। तो ये कहाँ कहाँ मेनली इस्तेमाल होती है, सारे सॉफ्टवेयर के या सारे लैंग्वेजेस के नाम बताना तो मुश्किल है, मैंने एक एग्जांपल दिया एसक्यूएल, बट मेनली इसके फील्ड क्या क्या है उसके अकॉर्डिंग आपको आइडिया हो जाएगा। सबसे पहला फील्ड है क्वेरी लैंग्वेज। क्वेरी लैंग्वेज क्या होती है, जो डेटाबेस के अंदर काम में आ रही है या किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जब यूजर्स जो है क्वेरीज अप्लाई करते हैं तो उन क्वेरीज को बनाने के लिए Fourth Generation Language का इस्तेमाल किया जाता है।
DBMS के अंदर बात करें तो DDL हो गया, DML हो गया, DCL हो गया, ठीक है। ये जो तीनों तरह की लैंग्वेजेस हैं, ये क्वेरी लैंग्वेजेस किसको यूज़ करती है? Fourth generation languages को, ठीक है। आप SQL की मदद से इन कमांड्स को बना सकते हैं। इसके लिए हम अलग से सेपरेट वीडियो बना चुके हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आगे हम बात करें स्प्रेडशीट्स की। स्प्रेडशीट्स आप सभी ने एम एस एक्सेल देखा होगा। स्प्रेडशीट का मतलब होता है एक्सेल टाइप की शीट जो आगे से आगे बढ़ सकती है, उसकी जो है लेंथ विथ आइटम बढ़ा सकते हैं। दो कॉलम्स के बीच में नया कॉलम डाल के हम उसकी साइज बढ़ा सकते हैं, ठीक है। यूनिक अलग से हमें जो है क्या सारा डेटा हटाओ, पीछे शिफ्ट करो, कॉपी पेस्ट करो, खत्म। सिंपल सा एक नया कॉलम बीच में चाहिए, दो कॉलम्स के बीच में वहाँ मैं कॉलम ऐड कर सकता हूँ, तो वो शीट स्प्रेड हो जाएगी, इसलिए उसको स्प्रेडशीट बोला जाता है। तो ऐसे जो सॉफ्टवेयर है वो 4GL के थ्रू बनाए जा सकते हैं। रिपोर्ट जनरेटर्स, जब बहुत बड़ा डेटा है उनसे रिलेटेड किसी भी टॉपिक पे या फिर कोई भी किसी तरह का स्टेटस रिपोर्ट हमें चाहिए तो रिपोर्ट जनरेटर्स के जो टूल्स होते हैं वो 4GL use करते हैं। High level language to generate application programs and modules, ठीक है। High level level high level language यानी कि सी, सी प्लस प्लस, जावा या आपके SQL, ये सब हाई लेवल लैंग्वेज में आते हैं। लो लेवल वो लैंग्वेज जो सिस्टम का हार्डवेयर समझता है, computer का हार्डवेयर समझता है, वो लो लैंग्वेज है। हाई लेवल में सारी लैंग्वेजेस अदर आ जाती है जो हमने ह्यूमंस ने बनाई है। सो, तो हाई लेवल लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाता है एप्लीकेशन प्रोग्राम्स या मॉड्यूल्स को बनाने के लिए। कैसे? क्या हुआ, मेरे पास एक डेटाबेस है जिसके अंदर मेरे को क्या ऑप्शन मिला, insert, update, modify, delete, remove, ये मेरे को ऑप्शन दे रखे हैं। अब क्या हुआ कि मुझे एक सडनली बस ये क्या मैं डेटाबेस के अंदर फिलहाल कितना नंबर ऑफ रोज जो है अवेलेबल है, यानी डेटाबेस अभी फिलहाल किस कंडीशन में मुझे वो जानना है। अब इसके लिए अलग से कोई स्टेटस का बटन नहीं दे रखा है, तो मैं अर्जेंटली मैं 4GL का यूज़ करते हुए छोटा सा प्रोग्राम बना सकता हूँ जो क्या करेगा, डेटाबेस को एक्सेस करेगा और नंबर ऑफ रोज मुझे दिखा देगा। तो उससे मुझे क्या पता लगेगा कि सपोज जैसे नंबर ऑफ रोज दिखा रहा है हंड्रेड, तो मुझे क्या पता लगेगा इसके अंदर हंड्रेड रिकॉर्ड एंटर किए हुए हैं, यानी हंड्रेड यूजर्स का डेटा इसके अंदर फिलहाल रखा हुआ है। तो ये एप्लीकेशन प्रोग्राम मैंने रन टाइम पे बनाया। तो ऐसे प्रोग्राम्स 4GL की मदद से बनाना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। अब बात करते हैं next GUI creators, graphical user interface modules. चीज़ों को टेक्स्ट के बजाय इमेजेस के थ्रू शो करना, ये GUI कहलाता है। तो GUI creators या जो ऐसी एप्लीकेशन जो GUI base पे चलती है उनको 4GL के थ्रू बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। आगे बात करते हैं हम मैथमेटिकल ऑप्टिमाइजेशन। देखिए मैथमेटिकल ऑप्टिमाइजेशन ये computer की जान है। हम कितना भी काम टेक्स्ट में, इमेजेस में कर लें, स्पीच में कर लें, computer उनको जीरो वन पे कैलकुलेट करता है। प्लस computer एक्चुअली डेटाबेस को कैसे हैंडल करता है वो उनको वो उनको एक तरह से हम समझ सकते हैं स्टेटिकल वैल्यूज़ के हिसाब से ही अरेंज करता है। हमारे लिए एक डेटाबेस है, computer के लिए number of rows, number of columns, number of strings हैं एंड उनका रिलेशन है, उन सब रिलेशंस के भी नंबर दे रखे हैं। हर एक ट्रांजेक्शन जो हम हर एक बार करते हैं, हर एक को एक नंबर देकर के रिकॉर्ड में सेव करता है, यानी computer हर एक चीज़ को स्टेटिकल वैल्यू से जोड़ देता है। तो यहाँ पे 4GL इस काम को बहुत ज़्यादा आसान कर देती है, ठीक है। सो वेब डेवलपमेंट, देखिए इसे आप कोडलेस प्रोग्रामिंग भी बोल सकते हैं। कोडलेस का मतलब कि आपको डिटेल में कोड का नॉलेज होना जरूरी नहीं है, आप बेसिक फंक्शंस अप्लाई करके, बेसिक कमांड्स दे करके वेब डेवलपमेंट भी कर सकते हैं। Okay, so in short 4GL एक ऐसा कंसेप्ट है, ये लैंग्वेज की, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की फोर्थ जनरेशन है। इस जनरेशन के अंदर बस यही ध्यान रखा गया कि एक बिगनर पर्सन भी बहुत तेज़ी से आसानी से इसे समझ सके, सीख सके और यूटिलाइज कर सके, बहुत ही मामूली सी ट्रेनिंग के बाद में। और जो रेगुलर यूजर्स है उनको बिना वजह हेक्टिक शेड्यूल फॉलो ना करना पड़े, ठीक है। और अगर आप खुद प्रोग्रामिंग लैंग्वेज फील्ड से हैं तो आपको खुद पता होगा कि fourth generation language कितनी ईजिली वर्क करती है, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ इस पूरे वीडियो के अंदर आपको 4GL का कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। फिर भी आपका कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कोई सजेशन, कोई फीडबैक या कोई चीज़ आप डिटेल में जानना चाह रहे हैं तो हम आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप इसी तरह के वीडियोस और देखना चाह रहे हैं तो। इस इस वीडियो के जो नोट्स हैं वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में मिल जाएंगे। हमने अभी तक जो वीडियोस बनाए हैं उनकी प्लेलिस्ट और उनके नोट्स के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। The Crazy Programmers की तरफ से आज के लिए बस इतना ही।